दोस्तो अमेरिकन मीडिया की तरफ से अक्सर भारत विरोधी खबरे और बाते बताई जाती है जिनसे भारत की छवी को नुकसान होता है लेकिन कई बार ये खबरे भारत के अंदरूनी हलात, इंफ्राश्ट्रक्चर, मानवधिकार, हेल्थ केयर सिस्टम और सिक्षा को लेकर ह जिनने लेकर अक्सर बात करना कई भारतिय भी पसंद करते हैं लेकिन वही पर अमेरिका के अंदर कई ऐसे संस्थान भी मौझूद है जिनने केवल भारत के खिलाफ एक प्रोपगेंडा चलाना है ताकि अंतराश्ट इस तरफ पर भारत की छवी को खराब किया जा सके और फ भारत की फाइनेस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन भारत की सुप्रीम कोट के कुछ जज और कुछ अन्य अधिकारियों को भी टारगेट करते हुए इसमें ये बास साफतोर पर लिखी है कि यही वे लोग है जो कि भारत को निवेस करने के लिए एक खतरनाक जगह बना रहे हैं साथी भारती सरकार में मजुद लोगों को तो टारगेट करी रहा है बलकि खुद भारत के उस सबसे उच्च अधिकारी जज और भारत की वित्मंत्री को भी टारगेट कर रहा है जो की काफी गलत है वही पर इस प्रचार को एंट्रिक्स दिवोस के से जोड़ कर देखा जा और अपत्ती जताई है जिसके बाद से अमेरिका में कोई बड़ा एक्सन होने की संभावना है लेकिन अगर अमेरिका वाल इश्ट्रीट जर्नल और इस प्रचार के प्रचारक के उपर कोई बड़ा एक्सन नहीं लेता तो ये मामला और तूल पकड़ सकता है क्योंकि वैसे पर काफी कड़ी प्रतिक्रिया दे चुका है तो यहां पर यह देखना काफी ज्यादा एहम होगा कि अमेरिका भारत की प्रतिक्रिया और आपत्ती को देखते हुए अपने अकबार और इस प्रचार के प्रचारक के खिलाफ इस तरीके के कदम उठाता है जो कि भारत को इस दोस्तों ये खबर चीन की तरफ से निकल कर सामने आ रही है जहां पर चीन ने भारत और अमेरिका की साजेदारी पर एक काफी बड़ा बयान दिया है जिसे लेकर अब काफी सारी डिबेट सुरू हो गई है क्योंकि चीन ने आखिर बात ही ऐसी बोल दी है जिस पर गौर करना भारत के लिए भी काफी एहम हो गया है दरसल दोस्तों चीन ने भारत और अमेरिका की सेमिकंडक्टर के छेतर में साजेदारी पर बयान देते हुए ये बास साफ तोर पर कह दी है कि अमेरिका भारत को केवल मोखिक आस्वाशन देगा और जमीनी इस तरफ पर कोई भी काम भारत को ये बताना चाता है कि अमेरिका भारत को सेमिकंडक्टर के छेतर में साहेता करने की जो बाते कर रहा है वेकेवल बाते ही है और जमीन पर उसका कोई भी असर नहीं देखने को मिलेगा दोस्तों चीन की तरफ से ऐसे बयान तब निकल कर सामने आ रहे है जब ताइव के सब्मन्त काफी खराब हुए हैं इस बास से कोई भी इंकार नहीं कर सकता कि अमेरिका ये चाता है कि ताइवान की कंपनियां भारत की बज़ए सेमिकंडक्टर की टेक्नलोजी और मैनिफेक्ट्रिंग अमेरिका में लेकर आए ताकि अमेरिका सेमिकंडक्टर के छेतर में 100% आत्म निर्भर बन सके ऐसे में ताइवान का भारत में निवेश करना अमेरिका के लिए एक काफी परिशानी की बात तो है ही क्योंकि जहां पहले अमेरिका को ताइवान पर निर्भर रहना पड़ता था अब अमेरिका को भारत पर निर्भर रहना पड़ेगा हाला कि ऐस अगर अपना समर्थन कम से कम मोखी ग्रूप से ही जता रहा है तो इसे भारत को यह सोचना पड़ेगा कि क्या भारत अमेरिका के उपर भरुसा कर सकता है सेमिकंडक्टर के छेतर को लेकर या फिर हमें केवल ताइवान के साथ ही अपनी साजेदारी को सीमित रखते हुए इस छेतर में विकास करना चाहिए चीन के इस बयान पर दोस्तों आपकी क्या रहा है कमेंट बॉक्स में लिक कर जरूर बताएगा फिर मिलेंगे डिफेंस और वर्ल अफेस से जुड़ी ऐसी एक नई वीडियो के साथ धन्यवाद जहें